जहानाबाद के शकूराबाद थाना क्षेत्र के गांव में बीते कुछ दिन पहले एक नाबालिग के साथ दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया गया था। इस घटना को लेकर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास पासवान के सांसद अरुण भारती और शांभवी चौधरी पीड़िता के गांव पहुंचकर पीड़ित परिवार से मिले। उन लोगों ने न्याय का भरोसा दिलाया। बता दें, कुछ दिन पहले एक नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म की घटना हुई थी। गांव के ही पड़ोसी द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया था। इस सिलसिले में पीड़ित व्यक्ति द्वारा स्थानीय थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। पुलिस द्वारा उस अभियुक्त को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया है।
हट जाएंगे हम, टेंशन मत लीजिए।
देखिए, कहीं भी किसी बच्ची के खिलाफ कुछ हो, महिलाओं के खिलाफ कुछ हो, तो लोक जनशक्ति पार्टी हमेशा मजबूती से महिलाओं के साथ, बच्चों के साथ खड़ा रहता है। और हमने हमेशा देखा है कि एन डी ए की सरकार ने लगातार महिलाओं के अधिकार की लड़ाई लड़ी। यहाँ पे अभी आए, पीड़ित परिवार से मुलाकात की, गिरफ्तारी भी हुई है, पर आगे क्या कार्रवाई।
पुलिस डॉक्टर हड़ताल पे हैं, तो काफ़ी मरीजों को पसंद से लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, ये भी हृदय विदारक ही, जो लोग बहुत सारे मुद्दों को लेकर के बड़े मुखर होकर के संसद में बोलते हैं सरकार, भारत सरकार के विरोध में, जब उनके ही राज्य सरकार में एक, एक, एक इस तरह की घटना होती है, एक विभत्स घटना होती है, जब वहां भी एक कार्यरत महिला डॉक्टर के साथ इतनी बड़ी घटना होती है, तब उनके नेता जो है कुछ नहीं बोलते हैं। इस घटना को वो दबाने का प्रयास करते हैं, जांच को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं, तभी जाकर के ये जांच सी बी आई को रिकमेंड की गई है। और हम लोग ये चाहेंगे कि ऐसी कोई भी घटना अगर भारत में कहीं भी हो तो सरकारों का संरक्षण मिलने के बजाय ऐसे लोगों को सरकार की तरफ से उचित कानूनी कार्रवाई करते हुए कड़ी से कड़ी सजा दी जाए और आगे इसमें और क्या प्रावधान हो सकते हैं ताकि ऐसे मामलों का उदाहरण बनाकर जो भी आरोपित पक्ष हो उनको ये संज्ञान में दिया जाए कि आप आगे से कोई भी ऐसी घटना होगी तो उसमें कार्रवाई बहुत कड़ी होगी हमेशा।
डॉक्टर सुरक्षा की मांग कर रहे हैं, इसे लेकर शिकायत चला गया था।
तो इसके लिए ज़रूरी है कि वहाँ की जो राज्य सरकार है, क्योंकि कानून जो है, लॉ एंड ऑर्डर जो है वो राज्य का विषय है, वहाँ की राज्य सरकार डॉक्टरों से बात करे और उनको।